क्या ऐसे क्या देख रहे हो? इतना खुश आदमी पहली बार देखा है क्या? वैसे ही अपन तो क्रिमिनल है, मैं हमेशा खुश ही रहता हूँ और मेरे पास खुश रहने की एक बहुत बड़ी वजह है, क्योंकि हॉल ऑफ एलीट में सारे के सारे सीजन 1 से लेके 36 तक के एलीट पास बंडल जो लॉन्च होने वाले थे freefire में। पर अब मैं इतना खुश नहीं हूँ क्योंकि अब freefire ने अपना डिसीजन चेंज कर लिया। अब कहते हैं कि सिर्फ सीजन 1 से लेके सीजन 5 तक के बंडल्स को रिलॉन्च करेंगे, बाकी को नहीं करेंगे। मैं बहुत ज़्यादा खुश था गाइस, मेरे सारे भाई बहन लौट के आते, पर अ, कोई बात नहीं, मैं खुश हूँ क्योंकि 1 से लेके 5 तक तो आ ही रहे हैं ना गाइस, और उनमें सकूरा और हिप हॉप भी है। <laughs> Guys welcome to the gang. वैसे मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ कि वो दोनों लौट के आ रहे हैं क्योंकि उनमें भी बहुत ही ज़्यादा घमंड है। कहते हैं कि हम बहुत ज़्यादा रेयर हैं, पर अब उनमें भी कुछ रेयर रहेगा नहीं। वैसे उनको बताना कि मैं ऐसा कह रहा था, क्योंकि मैं तो उनको कहने वाला हूँ कि मुझे बहुत दुख हुआ, पर <laughs> मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि अब उनमें भी कुछ रेयर रहेगा नहीं, क्योंकि मुझे तो रिलॉन्च कर दिया गया था ना। वैसे एक बार रिलॉन्च हो जाओ तो बंडल्स की भी ज़्यादा इज्जत रहती नहीं है। मेरा भी बहुत मजाक उड़ा था इन लोगों ने, पर कोई बात नहीं, वो पुरानी बात है, माफ़ किया। वैसे भी अम्मी जान कहा करती थी कोई भी बंडल छोटा या बड़ा नहीं होता, और वो वैसे भी मेरे भाई हैं, मुझे अंत में उन्हें माफ़ी करना था। तो चाय नाश्ते का इंतज़ाम करना ही पड़ेगा। वैसे वो लोग आ रहे हैं तो <laughs> मुझे कपड़े बदलने का भी काफ़ी मन है, क्योंकि बहुत टाइम से मैंने यही डेडपुल वाले कपड़े पहने हुए हैं। सोच रहा था कि नए कपड़े पहन लूँ, आखिर वो दोनों भी तो लौट रहे हैं ना। तो मैंने सोचा कि आखिर मैं ऐसा क्या लूँ, मुझे कोई थीम भी चाहिए थी। प्यार मोहब्बत से मुझे बहुत लगाव है, है ना, क्योंकि मैं बहुत दिल वाला आदमी हूँ। तो मैंने सोचा क्यों ना इश्क मोहब्बत से कुछ जुड़ी हुई कोई चीज़ मिल जाए। तो फिर मैंने इंटरनेट पर सर्च किया तो पता चला कि पहले इश्क का रंग लाल था, फिर इश्क का रंग हुआ सफ़ेद, और अभी केसरिया हो गया है इश्क, और नया बंडल भी तो लॉन्च हुआ था। सोचा कि ये वाला बंडल निकाल लूँ, नए कपड़े पहनूंगा तो उन लोगों को अच्छा लगेगा। पर फिर इन लोगों ने एक नया बंडल लॉन्च कर दिया और मैं कंफ्यूज हो गया हूँ कि मैं ए बंडल लूँ या बी बंडल लूँ। तो गाइस तुम लोग ही कमेंट करके बता देना कि कौन से कपड़े मुझे लेने चाहिए, क्योंकि वो दोनों आ रहे हैं तो मुझे नए कपड़े तो खरीदना ही होंगे ना, आखिर मेरे भाई बहन है। और वैसे एक नए वॉक थ्रू गेम में घुसने वाला हूँ मैं, तो उसकी वीडियो भी तुम्हें चैनल पे बहुत जल्दी मिल जाएगी, तो उसको भी मिस मत करना। बाकी सुना तो था कि हॉल ऑफ एलीट लॉन्च करने वाले थे 9 दिसंबर को, पर अब इन लोगों ने इसे पोस्टपोन कर दिया है, तो देखा जाएगा कि वो कब लॉन्च होता है। तब तक के लिए उन लोगों को कुछ बताना मत, ठीक है? मैं <laughs> ट्रस्ट करूँ तुम लोगों पे, <laughs> मेरा ट्रस्ट तोड़ना मत। तब तक के लिए चलता हूँ मैं, थोड़ा चाय नाश्ते का इंतज़ाम करते हैं, वो लोग भी पता नहीं कब लौटने वाले हैं। तो बाय। वैसे तुम लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब तो किया है ना? मैं यहीं मिलूंगा तुम्हें। वीडियो को भी लाइक कर देना, मतलब कर देना, वरना तुम्हारे घर में घुस सकता हूँ मैं। <laughs> अ, अ, <laughs>